कलर्स का सबसे विवादित और सबसे पॉपुलर शो Bigg Boss fourteen जल्द ही शुरू होने वाला है। शो का प्रोमो भी जारी कर दिया गया है। खबरों की माने तो Bigg Boss fourteen में भाग लेने वाले कंटेस्टेंट्स के नाम भी लगभग तय हो चुके हैं। इन नामों में कई टीवी कलाकारों के नाम शामिल है। इसी बीच अब खबर आई है कि इस बार radhe maa bigg boss के घर में एंट्री कर सकती हैं। खबर के मुताबिक radhe maa के नाम से मशहूर सुखविंदर कौर को bigg boss के मेकर्स की तरफ से अप्रोच किया गया है। हालांकि वो शो में आएंगी या नहीं, इस बात की घोषणा ना तो अभी radhe maa या उनकी टीम की तरफ से हुई है और ना ही bigg boss टीम की तरफ से। खुद को देवी का अवतार बताने वाली radhe maa कई विवादों में रह चुकी हैं और शायद इसी वजह से उन्हें bigg boss के लिए अप्रोच किया गया है। radhe maa पर एक पुरुष को उसकी पत्नी के खिलाफ दहेज उत्पीड़न के लिए उकसाने, लोगों से अश्लील बातें करने तक करने का आरोप लग चुका है। कभी radhe maa की भक्त रही एक्ट्रेस डॉली बिंद्रा भी उन पर आरोप लगा चुकी हैं। ऐसे में अगर bigg boss के घर में radhe maa की एंट्री होगी तो bigg boss की टी आर पी पर भी बहुत मेहरबानी हो जाएगी। Bigg boss एक ऐसा रियलिटी शो है जिसके एक सीजन के खत्म होते ही व्यूअर्स अगले सीजन का बेसब्री से इंतजार करने लग जाते हैं। वहीं Bigg Boss तेरह एक सुपर डुपर हिट सीजन साबित हुई थी। वहीं salman khan के मेजबानी की लोकप्रियता भी कई गुना बढ़ गई थी और अब Bigg Boss fourteen भी शुरू होने वाला है। लेकिन Bigg Boss के चौदह सीजन में कई अड़ंगे पैदा हो रही है। सबसे पहले कोरोना वायरस के कारण इस शो के फॉर्मेट में कई बदलाव किए जा रहे हैं और Bigg Boss के सेट को भी काफी सूझबूझ के साथ बनाया जा रहा है। वहीं जहां Bigg Boss सितंबर के महीने से शुरू होने वाला था, अब Bigg Boss fourteen के प्रसारण को एक महीने के लिए और बढ़ा दिया गया है। मुंबई के बिगड़ते मौसम और लगातार हो रही बारिश की वजह से मेकर्स ने Bigg Boss सीजन चौदह की डेट्स आगे बढ़ाने का फैसला लिया है, क्योंकि कई हफ्तों से हो रही बारिश की वजह से सेट पर रिपेयर वर्क को नुकसान पहुंच रहा है। इसके अलावा बॉलीवुड में अभी नेपोटिज्म का मामला भी बहुत गरमाया हुआ है, जिसके बाद salman khan, आलिया भट्ट और महेश भट्ट सहित कई बॉलीवुड सेलिब्रिटीज पर लोगों का गुस्सा देखने को मिल रहा है। वहीं कुछ दिनों से comedy show the Kapil Sharma show को भी बहिष्कार करने के लिए सुशांत के फैंस ने मुहिम शुरू कर दी है, क्योंकि इस शो के को प्रोड्यूसर salman khan हैं। और अब ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि Bigg Boss fourteen पर भी लोगों का गुस्सा देखने को मिलेगा और ये बात Bigg Boss के मेकर्स को परेशान कर दिया है। मेकर्स को ये लगने लगा है कि Bigg Boss fourteen का अगर बहिष्कार शुरू हो जाएगा तो शो को मन माफिक टी आर पी नहीं मिल पाएगी। वैसे Bigg Boss fourteen को शुरू होने में अभी वक्त है, लेकिन इस तरह की बातें होनी शुरू हो गई है।